रचना, निर्मेय चार। ऐसे त्रिभुज की रचना करना जिसका आधार आधार का एक कोण और शेष दो भुजाओं का अंतर दिया है। उदाहरण चार। त्रिभुज PQR की रचना कीजिए, जिसमें QR बराबर पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर, कोण PQR बराबर 45 अंश और PQ ऋण PR बराबर एक सेंटीमीटर है।
प्यारे बच्चों, इस अध्याय में आप त्रिभुजों की रचना कर रहे हैं और त्रिभुजों की रचना करने की अलग-अलग परिस्थितियों को आपने देखा है कि किन-किन परिस्थितियों में त्रिभुज की रचना हो पाती है या नहीं हो पाती। अभी हमारे सामने एक बहुत ही विशिष्ट और मज़ेदार परिस्थिति दी जा रही है जिसमें हमें त्रिभुज की रचना करनी है। आपके सामने जो त्रिभुज दिया हुआ है पी क्यू आर, उसमें आप देखिए कि क्या-क्या दिया हुआ है। आप देखेंगे यहाँ पर इस त्रिभुज की एक भुजा क्यू आर दी हुई है जिसकी माप पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर है। बिंदु क्यू पर भुजा पी क्यू और क्यू आर के बीच बनने वाला जो कोण है वह 45 अंश का है, यानी कोण पी क्यू आर 45 अंश है, ये हमें दिया हुआ है। और भुजाओं की लंबाई नहीं दी हुई है, लेकिन हमें यह दिया गया है कि दो भुजाएँ जो शेष बची हुई हैं उनकी लंबाइयों का अंतर एक सेंटीमीटर का है। तो ये एक बहुत ही खास परिस्थिति है। हमें पी क्यू भी नहीं मालूम और पी आर भी नहीं मालूम, लेकिन ये मालूम है कि पी क्यू और पी आर की लंबाइयों का अंतर एक सेंटीमीटर है। ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत खास परिस्थिति है। तो चलिए देखिए, यदि हमें एक ऐसे त्रिभुज की रचना करनी है तो हम क्या करेंगे। तो आपने पहले सीख लिया है कि पहले हम उस भुजा की रचना करेंगे जिसकी माप दी हुई हो और जिस पर कोण हम बना सकें। तो हमें क्यू आर की रचना पहले करनी होगी और उस पर हम एक कोण बनाएँगे 45 अंश का, फिर आगे की रचना करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे। सबसे पहले हम स्केल की मदद से पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर का एक रेखाखंड बनाते हैं। यह हमने शून्य से शुरू किया और बहुत सावधानी से इसे हमने ला के पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर पर ला के रोक लिया। तो ये जो रेखाखंड हमें प्राप्त हो रहा है उसकी लंबाई पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर है। इनके नाम आप रख दें, ये बिंदु Q है और ये बिंदु R है और इस रेखाखंड की लंबाई पाँच दशमलव दो सेंटीमीटर है। अब यहाँ पर 45 अंश का कोण बनाना है, हम चांदे के इस्तेमाल करें और कोण बनाएँ। आपको मालूम है चांदे को कैसे रखना चाहिए, ये देखिए ध्यान से कि हम चांदे को किस प्रकार रख रहे हैं। ये जो बीच का बिंदु है चांदे का, उसे हम यहाँ लेके आ रहे हैं और जो शून्य शून्य को मिलाने वाली रेखा है वो हमारी त्रिभुज की उस भुजा के ठीक ऊपर है जो हमारे पास है। अब अब हमें 45 अंश का कोण बनाना है जो इस तरफ़ बनेगा, तो हम इस पैमाने पर शून्य यहाँ से पढ़ना शुरू करेंगे, शून्य, दस, बीस, तीस, चालीस और ये ठीक चालीस पचास के बीच में बिंदु है जो 45 के लिए है। यहाँ हम निशान लगाएँ और इसे आगे बढ़ा दें। ये हमने आगे बढ़ा दिया और इसे किरण का नाम दे दें। मान लीजिए हमने इस, इसे किरण क्यू एक्स कह दिया और यहाँ जो कोण बन रहा है उसको हम थोड़ा अलग से लिखते हैं क्योंकि यहाँ भी कुछ काम करने होंगे हमें। इस कोण को हम लिख दें क्यू पर बनने वाला कोण बराबर 45 अंश। अब आगे देखिए, हमें दिया हुआ पी क्यू ऋण पी आर बराबर एक सेंटीमीटर, यानी यहाँ कहीं पर बिंदु पी होगा, हमें पता नहीं वो कहाँ पर है, जहाँ भी होगा वहाँ से यदि आप पी क्यू की लंबाई नापें और पी आर की लंबाई मापें तो आपको ये पता चलेगा कि पी क्यू पी आर से एक सेंटीमीटर अधिक है, यानी पी क्यू और पी आर की लंबाई का अंतर एक सेंटीमीटर है। ये एक नई परिस्थिति है। यहाँ पर हम एक काम करते हैं, जो इनका अंतर है, जो डिफरेंस है, उसको हम यहाँ पर पहले अंकित कर दें, तो उसके बाद जो लंबाइयाँ बचेंगी वो हमारी दोनों दोनों के लिए बराबर होंगी। तो हम स्केल पर पहले एक सेंटीमीटर का फैलाव लें प्रकार पर। ये प्रकार की नोक को हमने शून्य पर रखा और पेन की नोक को हमने एक पर रखा और ये जो विस्तार है वो एक सेंटीमीटर का है। सावधानी से हम यहाँ पर निशान लगाएँ, नोक को क्यू पर रखें और यहाँ एक निशान लगा लें। ये ऐसा बिंदु है जो क्यू से एक सेंटीमीटर की दूरी पर है। इस बिंदु को आप एक नाम दे दें, मान लीजिए इसे हम डी कहते हैं, इसे हम थोड़ा दूर लिख रहे हैं, आप समझ जाएँगे ये जो डी है इस बिंदु के लिए है। अब देखिए, अब जो बिंदु P हमको यहाँ पर मिलेगा, इस किरण पर जहाँ कहीं भी मिलेगा, वहाँ से D की दूरी ठीक उतनी होगी जितनी उसकी R से है। तो ये एक बात ऐसी है जो हमें आगे बढ़ने में मदद करती है। अब हम D और R को मिलाएँ और देखें कि इससे क्या संभावना बनती है, हम आगे कैसे बढ़ सकते हैं। इसको हम इस कटी हुई लाइन से मिलाते हैं, टूटी हुई लाइन से मिलाते हैं। ये हमने D को R से मिला दिया। अब देखिए कि हम क्या कर सकते हैं आगे।
P यहाँ कहीं पर स्थित है, कहीं भी होगा वो। तो P से जो D की दूरी है वो P से R की दूरी के बराबर होगी। तो आप जानते हैं कि यदि किसी रेखाखंड का हम लंबार्धक खींचें तो वो लंबार्धक का प्रत्येक बिंदु उस रेखाखंड के सीमांत बिंदुओं से बराबर दूरी पर होता है। यदि हम डी आर का लंब समद्विभाजक खींचें तो एक ऐसा रेखाखंड या एक ऐसी रेखा हमें प्राप्त होगी जो डी आर के ठीक मध्य बिंदु से गुजरेगी और समकोण भी बनाएगी। और दूसरी जो सबसे बड़ी खासियत है, उस लंबार्धक या लंब समद्विभाजक का हर एक बिंदु डी से जितनी दूरी पर होगा, आर से भी उतनी दूरी पर होगा। यानी लंबार्धक इस किरण क्यू एक्स को जहाँ पर भी काटेगा, वो बिंदु भी डी से और आर से समान दूरी पर होगा। तो इस गुण का उपयोग हम यहाँ पर करेंगे और उस तरह से हम पी को ढूंढ लेंगे। तो चलिए हम डी आर जो रेखाखंड है उसका लंबार्धक खींचें। और लंबार्धक खींचना आपको मालूम है कि हम जिस रेखाखंड का लंबार्धक खींचना चाहते हैं उसकी कुल लंबाई जो है उसके आधे से थोड़ा अधिक का एक चाप लें और थोड़ा बड़ा चाप ले लेते हैं हम, और इसे यहाँ पर हमने अंकित किया एक चाप, और ऐसा ही एक चाप हमने लाइन के दूसरी तरफ भी अंकित किया। और यही काम हम प्रकार की नोक को डी पर भी रख के कर रख कर देखें और दोनों चापों को काटते हुए दो और चाप बनाएँ। आप देख रहे हैं कि हमें दो बिंदु मिल रहे हैं, एक यहाँ मिल रहा है और एक यहाँ मिल रहा है। इनका भी हम नामकरण कर दें। मान लीजिए इसे हम एस कह दें और इसे हम टी कह दें। एस और टी को हम मिलाएँ तो एस टी को मिलाने पर जो रेखा हमें प्राप्त होगी वो डी आर का लंबार्धक होगी या लंब समद्विभाजक होगी। चलिए इसे भी हम कटी हुई लाइन से मिलाते हैं। ये देखिए रेखा एस टी है जो डी आर को मान लीजिए इस बिंदु को हम नाम दे दें ओ, ओ पर काटती है, यानी ओ डी आर का मध्य बिंदु है और यहाँ जो कोण बन रहा है वो समकोण है दोनों तरफ। और ये जो एस टी है वो क्यू एक्स किरण को एक और बिंदु पर काट रहा है, ये बिंदु, इसको मान लीजिए हम पी नाम देते हैं। तो जो बात हमने अभी आपसे की थी कि इस लंबार्धक पर स्थित हर बिंदु, जितने भी बिंदु यहाँ पर संभव हो सकते हैं उनमें से प्रत्येक बिंदु डी और आर से बराबर दूरी पर होगा। यानी बिंदु P डी से जितनी दूरी पर है, आर से भी उतनी दूरी पर होगा और यही हमें चाहिए था। हमें एक ऐसे बिंदु की तलाश करनी थी किरण क्यू एक्स पर जो डी और आर से बराबर दूरी पर हो। तो ऐसा बिंदु हमें यहाँ पर प्राप्त हो रहा है, इसे हम आर से मिलाएं। अब आप इसे देख सकते हैं कि हमने पी आर की रचना कर ली और त्रिभुज पी क्यू आर बना लिया। तो आपने जो रचना की थी उसमें आप ये देख पा रहे थे कि शुरू में आपने यहाँ पर एक सेंटीमीटर की लंबाई ली थी और यहाँ इसे आपने डी नाम दिया था और डी से आपने एक बिंदु डी पी दूरी पर प्राप्त किया और सम द्विभाजक के गुण से आप जान रहे हैं कि पी और डी की जो दूरी है वो पी और आर के बराबर है, यानी पी डी बराबर पी आर है। तो इस तरह से आपने एक ऐसे त्रिभुज की रचना कर ली जिसमें पी क्यू पी आर से एक सेंटीमीटर अधिक है। तो यही हमारा अभिष्ट त्रिभुज है। इसे आप चाहें तो लिख सकते हैं पी क्यू बराबर P D plus D Q, P D plus D Q. और आप देख रहे हैं कि पी डी जो है वो पी आर के बराबर है, तो आप लिख सकते हैं पी क्यू बराबर पी आर धन डी क्यू। अब आप देखिए कि डी क्यू हमने एक सेंटीमीटर बनाया था, तो आप यहाँ लिख सकते हैं एक सेंटीमीटर। अब इस पूरे कथन को हम फिर से एक बार लिखें, इस पी आर का हम पक्षांतर कर दें तो हमको मिलेगा P Q minus P R बराबर एक सेंटीमीटर। और देखिए ये वही शर्त है जो हमको शुरू में दी गई थी, P Q minus P R बराबर एक सेंटीमीटर। ये हमें यहाँ पर भी मिल रहा है, P Q minus P R बराबर एक सेंटीमीटर। यानी हमने एक ऐसे त्रिभुज की रचना कर ली जिसमें एक भुजा की लंबाई दी हुई थी, उसके एक सिरे पर बने हुए कोण का मान भी दिया हुआ था और शेष दो भुजाओं का अंतर एक सेंटीमीटर है, ये हमें दिया हुआ था। तो ये उस त्रिभुज की रचना हुई जो हमारे लिए अभिष्ट था। एक बार आप खुद कोशिश कीजिए और देखिए आप इसे किस तरह कर पाते हैं।